ओम नमः शिवाय। जय माता रानी। दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel vrat tyohar totke। मैं हूं आपके साथ rimjhimsharma। दोस्तों, नए साल का आगाज होने वाला है, अब कुछ ही दिन शेष रह गए हैं। 1 जनवरी 2021 इस दिन शुक्रवार दिन है और शुक्रवार का दिन दोस्तों मां लक्ष्मी का दिन होता है। ज्योतिष और पंचांग के मुताबिक भी शुक्रवार के दिन को बहुत ही शुभ माना गया है। और खास बात हो जाएगी 1 जनवरी 2021 को कि शुक्रवार के साथ साथ इस दिन दोस्तों pushya nakshatra और बुद्धादित्य योग का संयोग भी बन रहा है, जो कि आप समझ सकते हैं कि एक बहुत अच्छे आगाज की ओर इशारा कर रहा है। तो साल 2020 में जो भी परेशानियां बीती हमारे जीवन में कोरोना काल की वजह से, कोरोना महामारी के संकट की वजह से, वो अब ऐसा लग रहा है कि आने वाले साल में प्रथम दिन से ही हम कुछ अच्छा देखने जा रहे हैं। pushya nakshatra और बुद्धादित्य योग का बनना एक बहुत ही शुभ संयोग है और शुभ संकेत भी। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको अब विस्तार से आगे बताती हूँ कि प्रथम दिन जो है साल 2021 का, उससे कैसे हम मानेंगे कि आने वाला साल हम सबके जीवन के लिए खुशियों की सौगात लेकर आएगा। तो वीडियो अंत तक जरूर देखें। जो उपाय मैं छोटे से बताने वाली हूँ उस उपाय को आप जरूर अपनाएं। चैनल पर अगर नए आए हैं दोस्तों तो ऐसी ही जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन दबाकर रखें ताकि जब भी मैं आपके साथ वीडियो शेयर करूं सबसे पहले वो आप तक पहुंच सके। दोस्तों, सबसे पहले तो बड़ी राहत की जिस तरीके से मैंने बताई अभी बातें, शुभता का संकेत 2021 साल के अंतिम दिन यानी कि 31 दिसंबर की संध्या काल से ही सात बजकर पचास मिनट से 1 जनवरी 2021 के दिन सूर्योदय तक अमृत सिद्धि योग भी रहेगा। इसके साथ ही दूसरा शुभ संयोग गुरु पुष्य योग और सर्वार्थ सिद्धि योग भी बन रहा है। तो कुल मिलाकर बहुत ही शुभ संयोगों के साथ नए साल का आगमन हो रहा है। गुरु और पुष्य योग में अगर हम भगवान सूर्य की पूजा आराधना करते हैं तो हमें सभी प्रकार के रोगों से निजात मिलती है। तो आप समझिए कि कोरोना का जो संकट चल रहा है इस वक्त, उससे निजात मिलने की हमें संभावना पहले से ही दिख रही है। इस दिन मैं आपको आगे भी बताऊंगी कि महालक्ष्मी की विशेष अनुकंपा के लिए आपको क्या उपाय करने चाहिए। दोस्तों, जैसा हम सभी जानते हैं अभी खरमास बीत रहा है, लेकिन 2021 के प्रथम दिन, जैसा मैं बता रही हूं कि पुष्य नक्षत्र योग में खरमास होने के बाद भी आप अभिजीत मुहूर्त में मांगलिक कार्य संपन्न कर सकते हैं। जैसे कुछ लोग घर बदलने की प्रतीक्षा कर रहे थे, कुछ लोग शुभ खरीदारी करना चाहते थे, कुछ लोग कहीं आना जाना चाहते थे। ऐसे में इस दिन जो साल का पहला दिन है, इस दिन आप अभिजीत मुहूर्त में ऐसा कर सकते हैं। साल के प्रथम दिन कई लोग बहुत तरह की खरीदारी करते हैं, लेकिन क्योंकि खरमास बीतता है तो बहुत लोग नहीं करते, लेकिन इस योग में आपको खरीदारी करना बहुत ही शुभता और समृद्धि का सूचक रहता है। तो आप पुष्य नक्षत्र और अभिजीत मुहूर्त में खरीदारी भी कर सकते हैं। किसी भी तरह का कोई शुभ कर्म आपको करने हैं वो आप करें और इस समय और इस योग में किया गया वो शुभ कार्य सकारात्मक परिणाम आपके जीवन में लेकर आएगा। तो पहली तारीख हम उत्साह के साथ मनाते हैं और इसमें अगर कोई शुभ मांगलिक कार्य हमें करने हो तो आप जरूर कीजिए। दोस्तों, पुष्य नक्षत्र की अगर बात करूं तो पुष्य नक्षत्र बीत रहा है, इसकी वजह से पुष्य योग होने पर आप आभूषणों की खरीदारी कर सकते हैं, जमीन जायदाद की खरीदारी कर सकते हैं, घर मकान, गाड़ी और कपड़े आदि की खरीदारी करना भी समृद्धि का कारक होता है। तो इस शुभ नक्षत्र में आप पहली तारीख को ये खरीदारी बेहिचक कर सकते हैं, इसके परिणाम शुभ ही मिलेंगे। तो दोस्तों, अब मैं आपको बता दूं वो उपाय जो आपको पहली तारीख को कर लेना है। बहुत ही विशेष संयोगों के बीच जो योग बन रहा है वो आपके लिए हर तरफ उन्नति लेकर आएगा। इस दिन जैसा कि रोगों से मुक्ति के लिए विशेष उपाय किए जाते हैं, ये जो योग बन रहा है, संयोग बन रहा है उसमें तो आपको इस दिन भगवान सूर्यदेव को सुबह उठकर जल जरूर अर्पित करना है। ऐसा आप इस दिन जरूर करें। जो भगवान सूर्य को आप जल अर्पित करेंगे उसमें थोड़ा सा आपको काले तिल मिलाकर अर्पित करने हैं। तो इस उपाय को आप जरूर कर लें रोगों से मुक्ति के लिए। दूसरा जो एक और उपाय है, क्योंकि माता महालक्ष्मी का दिन है, उनकी विशेष अनुकंपा के लिए हमें उन्हें जरूर प्रसन्न करना चाहिए साल के पहले दिन ही। तो इस दिन माता लक्ष्मी की विशेष पूजा आराधना करें। माँ लक्ष्मी को उनके प्रिय भोग इस दिन आपको अर्पित करनी चाहिए। धन्य धान की हमेशा आपको उन्नति बनी रहती है। माता लक्ष्मी को उनका प्रिय भोग खीर इस दिन आप बनाकर उन्हें जरूर अर्पित करें। खीर में थोड़ा केसर जरूर डालें। दोस्तों, माता लक्ष्मी के इस प्रिय भोग से आप जब उन्हें अर्पित करते हैं, माँ लक्ष्मी की विशेष अनुकंपा प्राप्त होती है और जीवन में धन्य धान की कभी कोई किल्लत ना हो, हम ये सभी चाहते हैं। तो माता के आशीष से ऐसा ही होता है। तो आप पहली तारीख को अपने लिए तो आप तमाम तैयारियां करें ही, खुशियां मनाएं ही, लेकिन ये दो उपाय आपको जरूर अपनाने चाहिए। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी थी जो मैंने आपके साथ शेयर की है। जो लोग खरीदारी करना चाह रहे थे वो इस दिन गुरु पुष्य योग और सर्वार्थ सिद्धि योग में ऐसा कर सकते हैं। भगवान सूर्य की उपासना करें, मां लक्ष्मी की विशेष आराधना जरूर करें। कोई शुभ मांगलिक कार्य अगर आप करना चाहते हैं तो इस विशेष योग में आप कर सकते हैं, उसके परिणाम शुभ होंगे, सकारात्मक होंगे। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ वीडियो में दी गई जानकारियां आपके लिए उपयोगी साबित होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो ज़रूर LIKE कीजिएगा, कमेंट कर कुछ अन्य जानकारी आपको चाहिए आप मुझसे ज़रूर पूछें। वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता रानी दोस्तों।